तो ओके ध्यान से सुनो। पहिल है नवा पोखरा बनाए के लिए इसन ठाव चुने के चाहिए कि जहाँ कर माटी चिकन रहोक। बालू में सा माटी पोखरा मन ले बेस नहीं रहेल, काले की उकर से पानी तेजी से रिस जायल, परिणाम स्वरूप उकर में पानी जल्दी भरे दरकार रहेल। दूसरा है पोखरा बनाए के लिए हेठे कर ठाव चुने के चाहिए, हिया कर पानी ऐदका दिन तक रहले और बनाए में खर्चा कम होल। तीसर है पोखरा कम से कम आधा एकड़ पचास डिसमिल में बनवाए के चाहिए। चौथा है पोखरा के आयताकार बनवाए ले चाहिए, माने कि पोखरा कर लंबाई इकर चौड़ाई से तीन गुना अधिका रहे। आयताकार पोखरा बनवाए में खर्चा कम होयल और जाल चलायक मछली निस्कायक में सुविधा होयल। पांचवा है पोखरा कर तलहटी सफा रहे चाहिए, इकर में कोई रुगड़ा या कि गज कर डायर मन ना रहे, इकर ध्यान रखू, काले की इकर से मछली निस्कायक में रोरे के परेशानी होई। पोखरा कर एक बटे ढालू बनाए चाहिए, काले की जरूरत पड़ले सो पानी के निस्काल जा सके। छठा है पोखरा कर बांध में कोनो नियर कर रुगड़ा और गच ब्रिज कर डायर मन के ना छोड़ू, नहीं तो पाछे उठाव में पानी कर रिसाव होते रहेल। सातवां है बांध बनवाए के बेरा माटी डाले के बादे उकर में पानी छिड़क के और पीट के दबाए देवें। आठवां है पोखरा कर बांध इतना चौड़ा और मजबूत होए चाहिए कि वो बरसात कर दिन में ना टूटे। बांध कर दुयो बटे घास रहे जरूरी है, जेकर से माटी कर कटाव नी होई, नहीं तो असे अस बांध कर माटी कट के पोखरा में जाते रही। नवा है यदि पोखरा कर आसे पास पानी लेक व्यवस्था हो तो पोखरा कर गहराई पाँच से छः फीट तक राखे के बेस रही, नहीं तो पोखरा कर गहराई दस से ग्यारह फीट रखले गर्मी कर दिन में तीन से चार फीट पानी रह जाई। दसवां है पोखरा कर बाहरे से पानी लेक वाला रास्ता में पाइप लगाल रहे चाहिए। इकर लगिन सीमेंट या की माटी कर मोटका पाइप कर प्रयोग करे चाहिए। बरसात कर दिन में जमा होल ऐदका पानी के बाहरे निस्कायक ले बांध कर ऊपरे बटे पाइप लगाए देख चाहिए। ई दुयो पाइप मन में लोगा कर महीन जाली लगाए चाहिए, काले की पोखरा में पोसल मछली मन बाहरे ना जाए पारे और बाहरे कर मछली भीतरे ना आग पारे। ग्यारह है मछली मन के देख वाला खाए बराबर मात्रा में बांट के बिहिन के सांझ बेरा देवे। बारह है पानी का रंग गहरा हरियर हो जाए तो पूरा खाए और माइंद देख बंद कर देवे। पानी का रंग सफा हो जाए तो फिर से देख शुरू करें। तेरह है, यदि मछली हवा में सांस लेक ले पानी कर ऊपरे बटे कूद जाए तो पोखरा में पानी बदले कर व्यवस्था करो या कि पंप से पोखरा कर तलहटी कर पानी के फवारा जैसन पोखरा में फूको। चौदह है, यदि तीन चार दिन तक लगातार बदरी लागल रहे या कि रुक रुक के बरसात होए तो पोखरा में चूना कर प्रयोग करो। यदि पोखरा में मुलायम जलीय पौधा ना रहो या कि ऊपरे से घास देवे के व्यवस्था ना रहे तो ग्रास क्रॉप कर चयन ना करो। सोलह है, यदि मछली मन पानी कर ऊपरे बटे एक जगन जमा हो जाए और घूमे के लागे तो समझे के चाही कि कोनो बीमारी कर आशंका है। इसन में चूना कर प्रयोग करें और नजीक कर विशेषज्ञ या कि मछली पालन इकाई, पशु चिकित्सक महाविद्यालय कांके से संपर्क करो।